दोस्तों, अगर आपके पास कंप्यूटर, लैपटॉप नहीं है तो भी आप अपने mobile से पासपोर्ट फ़ोटो क्रिएट कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि आप mobile से कैसे पासपोर्ट फ़ोटो बना सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बात कहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं, वीडियो देखते हैं, देखने के बाद में लास्ट में आप भूल जाते हैं वीडियो को लाइक करना और सब्सक्राइब करना और बेल नोटिफिकेशन प्रेस करना। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और इस एप्लीकेशन का नाम है passport size ID photo maker, ठीक है। ये बहुत इजी है, इसमें ज़्यादा कुछ आपको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको इसे डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से, ओके। आपको इसे डाउनलोड करना है, करने के बाद में सिंपली आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद अगर कोई परमिशन मांगे तो आपको अलाउ कर देना है, ठीक है। आपको यहाँ से इंडियन passport size photo, ठीक है, अदर कंट्री पासपोर्ट, तो हमें क्या करना है, यहाँ से Indian passport size photo select करना है, ठीक है। तो हमें कितना कॉपी चाहिए, आठ, दस, बारह, ठीक है, छः, पंद्रह, आठ, जितना भी चाहिए आपको यहाँ से आपको उस पर सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं दस कॉपी पे क्लिक करता हूँ, मुझे टेन कॉपीज़ चाहिए। उसके बाद में मैं इस फ़ोटो पे जाऊँगा, जाने के बाद में मैं यहाँ से कोई भी अपना एक फ़ोटो ले लूँगा, इस फ़ोटो को सेलेक्ट कर लूँगा। सेलेक्ट करने के बाद में आप इसे यहाँ से इस तरीके से क्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। मैं इसे यहाँ से यहाँ तक कर देता हूँ। उसके बाद में मैं इसे क्रॉप पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में आप नीचे से फ़ोटो का ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हैं, कम बेसी यहाँ से कर सकते हैं, ओके। उसके बाद में आपको इस एरो पे क्लिक कर देना है। एरो पे क्लिक करने के बाद में आपने यहाँ पे दस कॉपी किए थे, तीन तीन छः चार दस, ठीक है। सो आपको सिंपली क्या करना है, आपके पास में आपको अगर इस फोटो को प्रिंट करना है, आपके पास में प्रिंटर है तो सिंपली आपको इस प्रिंट इस वाले पे क्लिक कर देना है, या फिर आपको सेव करना है तो आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। ये फाइल आपके mobile में गैलरी में सेव हो जाएगा, ठीक है। सो हम इसे व्यू करते हैं, फ़ोटोज़ पे जाता हूँ। सो ये देखिए हमारा फ़ोटो यहाँ पे सेव हो चुका है। मैं आपको और एक बार गैलरी पे जाकर दिखाता हूँ। सो ये देखिए अभी हम गैलरी पे है और ये मेरा जो फ़ोटो है पासपोर्ट फ़ोटो, ये सेव हो चुका है। सो इसी तरीके से आपको पासपोर्ट फ़ोटो अपने mobile पे, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहे तो जाके वहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको mobile से फ़ोटो क्रिएट करना है, पासपोर्ट फ़ोटो, प्रिंटर है तो आप प्रिंट कर सकते हैं, या फिर आप इसे कहीं शेयर करना चाहते हैं तो आप सिंपली इस पर शेयर कर सकते हैं, इस पर क्लिक करना है। आपको इस मोड पे क्लिक करना है, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, ठीक है। व्हाट्सएप में किसी को शेयर करना है, या फिर मैसेंजर में, या फिर किसी को मैसेज भेजना है, ठीक है, या फिर यहाँ से आपको प्रिंट करने का भी ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपके पास प्रिंटर होगा तो आप आसानी से प्रिंट कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा comment बॉक्स में ज़रूर बताना, और फिर से कहूँगा चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन हिट कर देना, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, और instagram में अभी तक फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।